आप देख रहे टेख तो चलिए चुरू करते हैं तो यार सबसे पहले बात कर लेती हैस्टाइल के बारे में यह हैस्टाइल इंटेशनल नहीं है आज मेरे अंकल ने यह हैस्टाइल बना दिया अभी सैनेट्रियस तो है नहीं कि गंजा वाल लेकर चली जाए और बड़े- किस्मावजी के वाले मैं नहीं देखने वाले आज मैं आपसे कुछ बात करने वाला हूं कि वैसे करी मैं आज कर प्रोग्राममिंग या फेर वीडिभलम्मेंट के वीडियो क्यों नहीं डार रहा हूं मैं मैं पाइफन का वीडियो आजकर क्यों नहीं डार रहा हूं तिया इसका सबसे बड़ा रिजन यही है कि व्यूज नहीं आते जो मेरा सबसे ज्यादा फ्यूड पाइफन के बार में वीडियो है वो 60 व्यूज है उसका बस और वो जो वीडियो है वो वाला सायद हमने जो इंट्रोड़क्स बारे में बताया था पाइथन में वह वीडियो जो है उसका 60 views है और वो most viewed video है जो प्रोग्रामिंग सेक्टर है उसमें बाकी सारे वीडियो में आपके 30 views एप्रोक्सिमेट है और कुछ-कुछ वीडियो में तो भाई 10-15 views है और कुछ नहीं है तो यार लाइक्स भी बहुत काम आते हैं और वीडियो में क्या होता है कि वीडियो लं करना चाहता हूं मैं हमारे बहुत सारे वीवर से वह हमारे पाइथन के वीडियो भी देखते हैं तो मैं उनका सेंटिमेंट को बिल्कुल भी डिस्रेस्पेक्ट नहीं कर रहा हूं मैं उनका बहुत रहा हूं लेकिन यार आप एक अगर creator की व्यूसे सोचेंगे तो आपको सम वीडियो जो है वह हमारे चैनल का मुश्ट वीडियो है तो यार अभी हम देख रहे कि जो हमारा प्रोग्रामिंग का वीडियो उसमें ज्यादा व्यूज नहीं आ रहा है तो आप ही बताएए कि एक न्या चैनल जो है उसको कैसा वीडियो बनाने का मतलब उसका जो क्रेटर है उसको कैसा वीडियो बनाने का मन करेगा ऐसा वीडियो जिसमें ज्यादा व्यूज नहीं आते या फिर ऐसा वीडियो जिसमें ज्यादा व्यूज आते है और यहां पर बस मन की बात नहीं है यहां पर यूट्यूब अल्गोरिदम है यह भी कुछ ऐसे ही काम करता है अगर आ आपका एक वीडियो है जिसमें जाधा व्यूज नहीं आ रहा है तो यूटूब अल्गोर्थम जाए वह आपका चैनल को बाकी यूटूब जो ओडियंस है उसको रेकमेंड नहीं करेगा और हमारे चैनल यह तो बस हमारे फ्रेंड्स और जो हमारे लेटिव से उनके उपर लि कने स्कीन में आप बताईए कि हम प्रोग्रामिगस देखना छाहते और अगर आप प्रोग्रामिंग से कुछोड सो छोड़कि अगर आप किसी दूसरे टौपिक पर वीडियो देखना चाले तो कॉमेंट सेक्शन में वह भी आप ज़रूब बताईए कि मैं इस टौपिक पर वीडियो बनाई है तो यहां पर कभी कभी क्या होता है कि एक रिक्वेस्ट करते हैं और उसके बाद जब मैं वीडियो बनाता हूं तो बाकी लोग नहीं देखते तो यहां पर आज हम लोग क्या करेंगे कि आप इस वीडियो के कमेंट सेक्षिन में कर दिए कि कि आपको किस टॉपिक को पर वीडियो से कर्णा है और उसके बार जिन लोग दोगता है कि हम लोग तो पर आइसा मिलग करने कि कर दो जैज अब लोग को चोटा है हमको पता है कि audience हम लोग को बहुत जादा नहीं है यह चीज कितना success होगा वो भी मेरे को ठीक से पता नहीं है लेकिन मैं फिर भी यह risk लेने को तयार हो रहा हूं तो आप लोग प्लीज इस चीज में मेरा साथ दीजिए अभी एक चीज में आपको बता दाओ कि ऐसा अब हम अभी हम प्रोग्रामिंग के वीडियो अपलोड नहीं कर सकते लेकिन फॉर एक्जामपल आप सोचिए यह पाइथन का वीडियो अगर हम आपलोड करते हैं वह 20 मिनिट का वीडियो होता है फॉर एक पाइथन का वीडियो लिस्ट के ऊपर मैं आपको यूटूब में कोमेंट सेक्षिन में बोल सकते हैं कि भाई तुने गलत कहा है ऐसा वीडियो है और आप में उसका लिंक दिखाईए उस वीडियो के लिए मैंने 2-3 दिन से महनत करके सारे लिस्ट के जितने भी फंक्शन होते हैं मैंने कोई भी फंक्शन में नहीं चोड़ा है जो पाइथन चरकल नहीं वीडियों बना रहा हूं अभी मेरे पास अगर आप हैं अगसे करे के रखाऊ तीनों वीडियो मैं आपको बता सकता हूँ एम पाइटन ट्रिक्स के ऊपर थर्ड वीडियों औरvoll्युसराव वीडियो है वो है हमारा दिखर से यह नोगरा पाइफन का मेन कोर्स चड़ा था उसमें और तीसरा वीडियो जो है वह आपको वेव आटोमेशन के बारे में पाइफन की मदल से लेकिन यह सब वीडियो में तभी अफलोड करने का मेरा मन करेगा जब इन सब चीजों में आपको व्यूज आएंगे या फिर आपके एंगेज अगर आप सोच रहे कि मैं अगर आप आज कमेंट करते तो मैं इसके बाद से चाहरे पर पूरा प्रोग्रामिंग की वीडियो जी डालता रहेंगे और कोई भी नॉनमेल टेक के वीडियो नहीं आएंगे तो यह चीज़ गलत है मैं यहाँ यूट्यूब में आया है इसलिए हूँ कि मैं टेक के बारे में कुछ बता सकूँ तो वो वीडियो तो जरूर आएंगे उसके साथ बीच-बीच में आपको प्रोग्रामिंग के वीडियो भी आते रहेंगे तो अगर आपको यह चीज़ देखना है तो आपको आज एक्सेन लेना पड़ेगा और आपको पसंदा होगा चलिए मिलते है नेक्स टुडियो में तब तक के लिए बाई बाई